मित्रों, आज हम बात करने जा रहे हैं सुर सुंदरी यक्षिणी की, जो कि आठ प्रमुख यक्षिणियों में से एक है। देवयोनि के समान सुंदर सुडौल होने के कारण इसे सुरसुंदरी यक्षिणी कहा गया है। और यह यक्षिणी किसी पुरुष पर प्रसन्न हो जाए तो उसे क्या क्या दे सकती है, जानने के लिए बने रहें वीडियो में कुछ ही देर। जिस तरह प्रमुख तैंतीस देवी देवता होते हैं, उसी तरह प्रमुख आठ यक्ष और यक्षिणियाँ भी होती हैं। गंधर्व और यक्ष जातियाँ देवताओं की तरह थी तो राक्षस, दानव आदि जातियाँ दैत्यों की तरह। यदि आप देवताओं की साधना करने की तरह किसी यक्ष या यक्षिणियों की साधना करते हैं तो यह भी देवताओं की तरह प्रसन्न होकर आपको उचित मार्गदर्शन और फल देते हैं। मित्रों, अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और हमारे लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। उल्लेखनीय है कि जब पांडव दूसरे वनवास के समय वन वन भटक रहे थे, तब एक यक्ष से उनकी भेंट हुई, जिसने युधिष्ठिर से विख्यात यक्ष प्रश्न किए थे। उपनिषद की एक कथा के अनुसार एक यक्ष ने ही अग्नि, इंद्र, वरुण और वायु का घमंड भी चूर चूर कर दिया था। सुर सुंदरी यक्षिणी साधक के समक्ष एक बहुत ही सौम्य और सुंदर स्त्री के रूप में प्रस्तुत होती है। इस यक्षिणी की विशेषता यह है कि साधक उन्हें जिस रूप में पाना चाहता है वह प्राप्त होती ही है, चाहे वह माँ का स्वरूप हो, चाहे वह बहन का या प्रेमिका का। जैसी जिसकी भावना वैसे ही रूप में वह उपस्थित होती है या स्वप्न में आकर बताती है। यदि साधना नियम पूर्वक अच्छे उद्देश्य के लिए की गई हो तो वह दिखाई भी देती है। यह यक्षिणी सिद्ध होने के पश्चात साधक को ऐश्वर्य, धन, संपत्ति आदि प्रदान करती है। सुंदर सुडौल होने के कारण इसे sursundari yakshini कहा गया है। मित्रों, वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।